Hello parents, welcome to Happy Kids Classroom. आज हम देखेंगे July के मंथ में आप नर्सरी के बच्चों को कैसे पढ़ाएँगे, वीक वाइज और Day वाइज कैसे पढ़ाएँगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। July में आप सबसे ज़्यादा पैटर्न प्रैक्टिस ही लेंगे उनकी, और first week, second week, third week और फोर्थ वीक में कैसे आपको पर हर एक दिन कैसे सिखाना है वो मैंने यहाँ पे आपको बताया है। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट वीक, July के फर्स्ट वीक में मंडे को आप स्टैंडिंग लाइन लीजिएगा, T and W is tracing and writing. जैसे अगर आप मेरा जो Nursery Syllabus का वीडियो देखेंगे जिसमें आपको मैंने बताया है कि Nursery Syllabus में क्या-क्या आएगा, तब उसमें आपको पता चलेगा इस तरह से कि I is for identify, alphabets, tracing, writing, activities. तो ट्रेसिंग और राइटिंग ये इस तरह से मैंने लिखाया है, तो वो वीडियो आप जाके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि ये कैसे लेना है। तो पैटर्न्स में मैंने बताया था आइडेंटिफिकेशन, ट्रेसिंग, राइटिंग, ठीक है, इस तरह से लेना है। तो आपको ये ट्रेसिंग और राइटिंग लेना है स्टैंडिंग लाइन का। फिर ट्यूसडे को आप स्लीपिंग लाइन लीजिएगा, ट्रेसिंग भी करवाइएगा, राइटिंग भी नोटबुक में करवाइएगा। अच्छा, सबसे पहले तो आप, आपको शुरुआत क्रेयॉन्स लेके करनी है। क्रेयॉन्स बच्चों को आप देंगे, पेंसिल नहीं देंगे। ओके, फर्स्ट जब आप पूरा पैटर्न्स का सीक्वेंस ख़त्म करेंगे तब आप उन्हें क्रेयॉन्स देंगे अलग-अलग, जो अच्छे वाले क्रेयॉन्स हैं, ताकि उन्हें पकड़ समझ में आ जाए। ठीक है, और फिर पेंसिल देंगे और थोड़ा सा उनको फन वे भी होगा जब आप उन्हें क्रेयॉन से पहले चीज़ें सिखाएँगे। ओके, सो वेंसडे को आप लेंगे slanting line, tracing and writing. ठीक है, ये स्लैंटिंग लाइन। थर्सडे को लेंगे आप curves, tracing and writing, left curve, right curve. Friday को फर्स्ट वीक में आप लेंगे curves, tracing and writing, up curve, down curve. तो सेकेंड वीक में मंडे को आप लेंगे जिगजैग, ट्रेसिंग एंड राइटिंग, इस तरह से। ट्यूसडे को लेंगे standing line, tracing, writing. Wednesday को वापस, अब जब ये जिगजैग यहाँ तक ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद जब वापस स्टैंडिंग लाइन आप लोगे तब आप उन्हें पेंसिल दीजिएगा। यहाँ तक एक जो सीक्वेंस है पूरा पैटर्न्स का, तब आप उन्हें क्रेयॉन्स दीजिएगा। अभी यहाँ से जब शुरू हो जाएगा सेकेंड वीक ट्यूसडे से, तब आप उन्हें पेंसिल से दीजिएगा। ठीक है, वेंसडे को वापस sleeping line, tracing, writing. Thursday को slanting line, tracing and writing. Friday को curves, tracing and writing, left curve, right curve. फिर थर्ड वीक में थर्ड वीक में देखिए मंडे को आप मंडे को आप कर्व्स लीजिएगा tracing writing up curve down curve Tuesday को वापस सर्कल्स ली ट्यूसडे को सर्कल्स लीजिएगा ट्रेसिंग और राइटिंग ओके फिर वेंसडे को आप राइम्स लीजिएगा ओरली जो भी नॉर्मली आप घर पे सिखाते हो राइम्स ट्विंकल ट्विंकल है, बाबा ब्लैक शिप है, जो नॉर्मली हम लोग घर पे जो चीज़ें उन्हें, जो राइम्स सिखाते हैं, वो आप ओरली करवाइएगा, ठीक है? थर्सडे को आप थर्ड वीक में थर्सडे को आप ए टू जेड पिक्चर्स दिखा के उनसे ओरली ए टू जेड बुलवाइएगा like A B C D orally उन्हें जैसे बोलना है। कुछ writing part A to Z numbers वगैरह का कुछ नहीं इसमें होगा इस मंथ में। पैटर्न्स के अलावा। फिर फ्राइडे को वन टू टेन ही उन्हें पिक्चर्स के थ्रू दिखाइएगा और इमीडिएटली वन टू ट्वेंटी मत दिखाइएगा it will be very confusing for them ठीक है तो फ़र्स्ट पहले तो उन्हें नंबर्स वन टू टेन ही ओरली बताइएगा, ठीक है। फिर फोर्थ वीक में आपको मंडे को उन्हें ये जो पैटर्न्स हमने किए थे, ऊपर जो पैटर्न्स किए थे, उनमें से कोई भी चार पैटर्न अलग अलग जैसे सीक्वेंस में मत बताइए लाइक स्टैंडिंग स्लीपिंग इस तरह से नहीं। अप कर्व दे दीजिएगा, फिर स्लीपिंग लाइन दे दीजिएगा, फिर जिगजैग दे दीजिएगा, ऐसा कुछ भी उल्टा पुल्टा उनको कोई भी चार पैटर्न दे दीजिएगा। फिर ट्यूसडे को भी ऐसे ही दूसरे चार पैटर्न्स उनको उल्टा पुल्टा सीक्वेंस में ना देते हुए इन्हीं फोर पैटर्न्स आप उन्हें दे दीजिएगा करने के लिए। फिर वेंसडे को आप ड्राइंग कलरिंग दे दीजिएगा, उस टाइम आप उनके उनको कलर्स का इंट्रोडक्शन करवाइए। थर्सडे को भी ड्राइंग कलरिंग दे दीजिएगा उसमें भी आप उन्हें कलर्स का इंट्रोडक्शन करवाइए। उसमें आप पैटर्न्स में जैसे जिगजैग किए थे वो माउंटेन्स दिखाइएगा, सर्कल में जैसे सर्कल सिखाया है तो सन हाफ करके उनको सन या पूरा उसको सन कलर करवाइएगा, ऐसे कर सकते हैं। तो ये स्टेप बाय स्टेप आएगा कि वो आगे आगे जाएँगे तो चीज़ें उन्हें समझ में आना शुरू हो जाएगी। फ्राइडे को आप ये सारा जो चीज़ें ओरली की थी वो सारा रिवाइज कर दीजिएगा। इस तरह से July में आप देखिएगा हर एक दिन, सैटरडे संडे मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है, बहुत छोटे बच्चे हैं, सैटरडे संडे को कुछ मत उनको बस खेलने दीजिएगा। ये मंडे टू फ्राइडे आप ये सब उनसे करवाइएगा। तो by the end of July उन्हें सारे पैटर्न्स आने चाहिए। ओरली थोड़ा उनको ए टू जेड और वन वन टू टेन और राइम्स की थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। और ड्राइंग और कलरिंग में उनको थोड़ा कलर कलर्स का एटलीस्ट पहले जो चार red blue green and yellow ये कलर्स का थोड़ा नॉलेज होना चाहिए कि ये चार कलर्स ये है, ठीक है। तो नेक्स्ट मंथ नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अगस्त में पर हर एक डे में और हर एक वीक में एवरी डे क्या लेना है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, अगस्त वाले वीडियो में। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स के साथ and make sure you subscribe to my channel और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको पता चलेगा कि मैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट मंथ के लिए कब डालने वाली हूँ। तब तक के लिए बाय।